नमस्कार, मैं हूं तोरल और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. एनसीपी में टूट के बाद शरद पवार और अजित पवार दोनों गुट पार्टी पर नियंत्रण को लेकर हर संभव प्रयास कर रहे हैं। अनुभवी राजनेता शरद पवार आज दिल्ली में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक कर रहे हैं। वहीं उनके समर्थकों ने राजधानी में भतीजे अजित पवार के विरोध में पोस्टर लगाए और उन्हें देशद्रोही करार दिया। पोस्टर में कहा गया है कि लोग उन्हें माफ नहीं करेंगे। शरद पवार के दिल्ली स्थित आवास के बाहर लगाए गए पोस्टर में अजित पवार को फिल्म बाहुबली का कटप्पा बताया। पोस्टर में लिखा, पूरे देश अपनों के बीच छिपे गद्दारों को देख रहा है, जनता ऐसे धोखेबाज लोगों को माफ नहीं करेगी। हालांकि एनसीपी की छात्र शाखा द्वारा लगाए गए पोस्टर में किसी का नाम नहीं लिखा गया है, लेकिन हैशटैग के साथ अजित पवार को गद्दार बताया गया है। बुधवार को मुंबई में एनसीपी की दो बड़ी बैठकों के बाद जहां विधायकों ने अपने खेमों का समर्थन किया, आज शरद पवार अपने अगले कदम के तौर पर दिल्ली में पार्टी की कार्य समिति की बैठक कर रहे हैं। शरद पवार के भतीजे अजित पवार के नेतृत्व वाले प्रतिद्वंद्वी खेमे ने पार्टी के नाम और चुनाव चिन्ह के लिए चुनाव आयोग से संपर्क किया और दावा किया है कि पार्टी के अधिकांश विधायक उनके समर्थन में हैं। इधर शरद पवार खेमे में चुनाव आयोग से प्रतिद्वंदी खेमे के आवेदन पर आगे नहीं बढ़ने के लिए कहा है। बुधवार को अजित पवार खेमे की बैठक में एनसीपी के तिरपन में से बत्तीस विधायक पहुंचे थे। वहीं शरद पवार की बैठक में चौदह विधायक थे। बैठकों में दोनों खेमों ने एक दूसरे पर निशाना साधा। अजित पवार ने कहा कि उनके चाचा अब तैंतालीस साल के हैं और उन्हें पीछे हटना चाहिए। इस पर उनकी बहन और शरद पवार की बेटी सुप्रिया सुले ने कहा कि अगर रतन टाटा और अमिताभ बच्चन काम करना जारी रख सकते हैं तो वरिष्ठ राजनेता को अपनी पार्टी का नेतृत्व करने से कौन रोक सकता है।